हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है Kosi Study यूट्यूब चैनल पर आने के लिए। दोस्तों, बिहार B.Ed नामांकन 2020 को लेकर के बहुत ही बड़ी अपडेट आ चुकी है, यानी कि College Choice रीसेट करने का लिंक एक्टिवेट हो चुका है। आप अपने College Choice को बदल सकते हैं, लेकिन उससे पहले आपको ये पता करना होगा कि कहाँ पर कौन से कॉलेज में कितना सीट खाली है। जब आपको ये पता चल जाएगा तो आप केवल उसी कॉलेज को चॉइस करेंगे जहां पर सीट खाली होगी, जहां पर आपको सुविधा होगी। उसके लिए आपको सबसे पहले ये पता करना ही होगा। तो इसके लिए आप जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं कीजिए। इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद आपको पता चलेगा कि कौन-कौन से सावधानी को आपको ध्यान में रखनी है, जिससे कि दोबारा आपको पछतावा न हो और पछताने का मौका नहीं मिले। तो वीडियो को पूरा कंप्लीट जरूर देखिएगा, आपसे रिक्वेस्ट है। तो जैसे ही आप ऑफिशियल वेबसाइट पर आते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं registration and reset college choice option for regular mode. तो यानी कि जिन्होंने अभी तक काउंसलिंग में भाग लेने के लिए रजिस्ट्रेशन नहीं किया था वो 14 दिसंबर से 16 दिसंबर तक रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं, साथ ही साथ College Choice को बदल भी सकते हैं। तो सबसे पहले आपको पता करना होगा कि कहाँ पर कितना सीट खाली है। तो उसके लिए अगर आप नीचे आते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं सीट एबिलिटी इन कॉलेज, साथ ही साथ seat ability in minority college, साथ ही साथ न्यू कॉलेज जो ऐड हुआ है सारा लिस्ट यहाँ पर दे दिया गया है। तो न्यू कॉलेज में आप देखेंगे कि यहाँ पर बीएन मंडल यूनिवर्सिटी में कौन-कौन से कॉलेज ऐड हुआ है। तो पार्वती साइंस कॉलेज और टीपी कॉलेज को ऐड किया गया है, तो ये बहुत ही बड़ी बात है और 200 सीट यहाँ पर ऐड हो चुका है। तो आप यहाँ पर देख लीजिए कि आपके एरिया में नया कॉलेज कौन सा ऐड हुआ है, यानी कि सेकेंड काउंसलिंग तक टीपी कॉलेज और पीएस कॉलेज ऐड नहीं था, तो ये जो है ऐड हो गया है, तो 200 सीट यहाँ पर बढ़ चुका है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं कि कहाँ पर कितना सीट खाली है। तो इसका पीडीएफ आप डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं provisional seat ability in government and constituent college. तो यहाँ पर गवर्नमेंट और कॉन्स्टिट्यूएंट कॉलेज का जो है सीट जारी किया गया है कि कहाँ पर कितना सीट खाली है। तो आप सबसे पहले ये डिसाइड कीजिए कि आप किस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं, आपका डिस्ट्रिक्ट कौन सा है और उसके नियर में कौन सा कॉलेज है। उसके बाद अगर मान लेते हैं कि जैसे कि मेरे पास एमएलटी कॉलेज सहरसा है कि ये नज़दीक में है, इसमें सुविधा होगी, तो यहाँ पर देख सकते हैं टोटल 41 सीट है और यहाँ पर देखेंगे कि सभी कैटेगरी वाइज जो है सीट जारी किया गया है। तो 17 1 8 9 4, देखिए आपके कैटेगरी में अगर सीट खाली है तो वहाँ पर आप एडमिशन ले सकते हैं। तो उसके लिए आप इस कॉलेज को चॉइस कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको डिसाइड करना होगा कि आपके नियर में जो कॉलेज है वो कौन सा कॉलेज है, कौन सा यूनिवर्सिटी है और उस कॉलेज में कितना सीट खाली है, उसी अकॉर्डिंग से आपको ये College Choice करना है। और एक बात ध्यान में रखना होगा।
अगर आप मान लीजिए कि ज़्यादा कॉलेज को चॉइस करते हैं तो ये आपकी गलती होगी। क्यों? क्योंकि मान लेते हैं कि अगर आप ज़्यादा कॉलेज को चॉइस करते हैं तो कहीं कहीं दूर दराज का कॉलेज चॉइस करेंगे, तो वहाँ का अगर कॉलेज थर्ड राउंड में अलॉट हो जाता है तो उस कॉलेज में आपको एडमिशन लेना ही पड़ेगा। अगर थर्ड राउंड में कोई ना पसंद, जो आपको पसंद नहीं है, वो कॉलेज अगर अलॉट हो जाता है तो उसमें एडमिशन आपको लेना ही पड़ेगा। अगर एडमिशन नहीं लेते हैं तो आपको स्पॉट एडमिशन में भाग लेने का मौका नहीं मिलेगा। और वैसे भी जिसको कॉलेज अलॉट हो जाएगा थर्ड राउंड में, उसको स्पॉट राउंड में भाग लेने का मौका नहीं मिलेगा। इसलिए कम से कम कॉलेज चॉइस कीजिएगा और अपने पसंद का ही कॉलेज चॉइस कीजिएगा, जिससे कि आपको अगर कॉलेज अलॉट होता है तो आप एडमिशन ले पाएंगे, तो आपको सुविधा होगी, नहीं तो बहुत ही पछतावा होगा। तो इस बात को ध्यान में रखिएगा कि अगर कॉलेज अलॉट हो जाता है थर्ड राउंड में तो आपको उसमें एडमिशन लेना अनिवार्य हो जाएगा। तो सबसे पहले आप यहां से पता कर लीजिए कि कहां पर कितना सीट खाली है और नया कॉलेज अगर आपके एरिया में ऐड हुआ है उसमें कितना सीट खाली है, उसके बाद ही यहां पर कॉलेज चॉइस कीजिए। और दोस्तों इस प्रक्रिया में यहाँ पर देख सकते हैं वैसे सभी स्टूडेंट जिन्होंने काउंसलिंग के लिए अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है वो रजिस्ट्रेशन 14 से 16 दिसंबर तक करवा सकते हैं। जिन्होंने फर्स्ट काउंसलिंग सेकेंड काउंसलिंग में शामिल नहीं हुए हैं, रजिस्ट्रेशन नहीं करवाए थे अभी तक, तो आप पेमेंट कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। उसके बाद महाविद्यालय का चयन कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक मान लेते हैं चॉइस जो है चेंज नहीं किया है तो आपका पहले वाला चॉइस ही रहेगा। साथ ही साथ जो स्टूडेंट अपग्रेड किए हैं, अगर चाहते हैं कि थर्ड काउंसलिंग के लिए हम चॉइस को बदल दें, अगर आप चॉइस को बदलते हैं तो आपका अपग्रेड जो है स्वतः समाप्त हो जाएगा और नया कॉलेज जो चॉइस होगा उसी आधार पर आपको थर्ड राउंड में कॉलेज अलॉट होगा। लेकिन आप ध्यान में रखिएगा इस बात को कि जो पसंद कॉलेज है आपको उसी को केवल चॉइस करना है, कम से कम कॉलेज को चॉइस करना है। अगर आपको वो कॉलेज अलॉट हो जाता है तो आपको एडमिशन लेना ही पड़ेगा और जहां पर आप एडमिशन ले सकते हैं केवल उसी कॉलेज को चॉइस कीजिएगा। तो ये सलाह आप लोगों को दी जाती है। साथ ही साथ जो भी डिस्टेंस मोड से बीएड करना चाहते हैं तो उसके लिए जो है 14 से 16 दिसंबर तक रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया जो है यहाँ पर देख सकते हैं, जो जारी किया गया था उसे अगले आदेश तक के लिए स्थगित कर दिया गया है। तो ये भी आप सबके लिए बड़ी अपडेट है। तो दूरस्थ शिक्षा के लिए जो भी शामिल हो रहे हैं तो उसके लिए काउंसलिंग की तिथि बाद में और रजिस्ट्रेशन की तिथि भी बाद में जारी किया जाएगा। तो 14 से 16 तक होने वाली रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया अगले आदेश तक के लिए स्थगित कर दिया गया है, जो भी डिस्टेंस मोड से बीएड के लिए अप्लाई किए थे। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं सारी इन्फॉर्मेशन आप सभी को इस वीडियो में मिल चुकी होगी कि क्या-क्या सावधानी आप सभी को रखनी है। आगे की वीडियो में हम आप सभी को बताएंगे कि कैसे आप सभी को कॉलेज रीसेट करना है, अपने चॉइस को बदलना है। तो मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।